राधे राधे सभी को। आज हम बनाएंगे सभी घर में बनने वाली कद्दू की सब्ज़ी, लेकिन एक बार इस तरीके से ट्राई करना, मज़ा आ जाएगा इसे खाकर। बहुत ही चटपटी बनती है और हम इसे बिना प्याज और लहसुन से बनाएंगे, तो आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करना। ऊपर से देसी घी डालकर खाना, बहुत मज़ा आता है इसे खाकर और बहुत स्वादिष्ट और सिंपल सी सब्ज़ी बनकर तैयार होती है। कोई भी इसमें हम होच पोच नहीं है, कोई ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स नहीं चाहिए और सबसे बड़ी बात बिना प्याज लहसुन की है तो सब इसको एंजॉय कर सकते हैं। तो इस प्रकार से हम कद्दू लेंगे। कद्दू जितना आपका कच्चा होगा उतनी ही अच्छी ये सब्ज़ी बनकर तैयार होगी। कद्दू को छीलकर बारीक बारीक इस तरह से हम काट लेंगे और काटते सार इसे पानी में डाल देंगे ताकि ये काला ना पड़े, क्योंकि आपको भी पता है कद्दू में बहुत आयरन होता है, तो इसे पानी में डाल देंगे। इतने में हम अपनी दूसरी प्रेपरेशन करते हैं। हरी मिर्ची लेंगे, इस बारीक बारीक काटेंगे इसे भी, अदरक लेंगे, इसे भी बारीक बारीक काट कर चॉप कर लेंगे और दो टमाटर लिए हैं, इसे भी हम बारीक बारीक काट कर तैयार करेंगे। थोड़े से कड़ी पत्ते लेंगे और अब हम एक कढ़ाई लेंगे, इसमें सरसों का तेल डालेंगे। जब सरसों का तेल अच्छे से गर्म हो जाए इसमें डालेंगे राई, कड़ी पत्ता, अदरक और हरी मिर्ची और इसे दो मिनट के लिए सौटे करेंगे। इसके बाद हम इसमें टमाटर ऐड कर देंगे और इसे फिर अच्छे से पकाएंगे। टमाटर को अच्छे से पकाना है, बस यही इसकी सब्जी की बस खासियत है और एक ट्रिक है। इसमें हींग, नमक, लाल मिर्ची, हल्दी और कोई भी मसाला नहीं जाएगा। बहुत सिंपल सी रेसिपी बनकर तैयार होती है। इसे ढककर हम पकाएंगे जितने में अच्छे से तेल रिलीज़ ना हो जाए। देखिए इस तरह से जब तेल रिलीज़ हो जाएगा तब हम अपने कद्दू को छान कर अच्छे से धोकर इसमें ऐड कर देंगे। पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे इस रेसिपी में, बिना पानी के ही हम इसे बनाएंगे। अच्छे से दो मिनट के लिए भूनेंगे और फिर इसे ढककर पकाएंगे। बीच में एक दो बार चलाते रहेंगे और हमारी सब्जी बनकर तैयार हो जाएगी। बहुत ही यम्मी टेस्टी बनती है। ऊपर से हरा धनिया ऐड करेंगे। बस इतनी आसान सब्जी है कि मिनटों में बनकर तैयार भी हो जाती है और कोई भी तामझाम नहीं है इसमें। ऊपर से देसी घी डालेंगे और गर्मा गर्म इंजॉय करेंगे रोटी या पराठे के साथ। तो अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो चैनल को ज़रूर Subscribe कीजिएगा। Thank you very much.